नमस्कार आप देख रहे ही नया भारत दर्पल समाचार मैं हूँ आपके साथ पलक शर्मा आए नजर डालते ही खबर की ओर RCB फैंस के लिए बड़ी खुश खबरी IPL से पहले हुई विराट कोहली की वापसी जल्द जॉइन करेंगे कैम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के स्टार बलिवाच विराट कोहली की भारत वापसी हो गई है पिछले दो महिने से वे अपने परिवार के साथ लंडन में थे हाल ही में विराट की पत्ती और बॉलिवूड अभी नेत्री अनुषका शर्मा ने दूसरे बच्चे को जन्म दिया था दोनों एक बार फिर माता पिता बनी IPA 2024 से पहले किंग कोहली की देश में वापसी से उनके फैंस के बीच खुशी की लहर दोड़ गई है IPL के सत्रवे संसकरण का आगास 22 मार्च से होगा गत विजेता 29 सूपर किंग्स के खिलाफ लिग के पहले मैच के जरिये अपनी अभियान की शिरुवात करेगी इस मैच में भारती क्रिकेट टीम के दिगच धोनी और विराट कोहली आमनी सामनी होंगे से पहले स्टार बलेबाज भारत लॉट आए हैं उन्हें मुंबई एयरपोर्ट पर दिखा गया दाइहांच के बलेबाज हाल ही में पिता बने थे उनकी पतनी ने एक बेटे को जन्म दिया किंग कोहली इस बात की जानकारी सोशल मिडिया के जरिये दी थी विराट ने अपने छोटे बेटे का नाम अकाय रखा है इसी वज़ा से वे भारत बनाम इंग्लैंड सीरीज का हिस्सा नहीं बन पाए थे आईपिल के आगामी सीजन में विराट कोली के लिए खास होने वाला है इस सीजन में फैंस कोन से दमदार प्रदर्शन की अपेशा है हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया था कि विराट का आगामी टी-20 विश्व कप के लिए टीम में सेलेक्शन उनकी आईपिल प्रदर्शन पर निर्भर करेगा हाला कि इस रिपोर्ट में कितनी सच्चाई है या दावा करना मुश्किल है 35 वर्ष ये बलेबाच ने भारत के लिए 117 अंतराज के मैच के लिए हैं इनमें उन्होंने एक शतक और 37 अर्ध शतकों की मदद से 4,037 रन बनाए इस खबर में बस इतना ही देखते रहें नया भारत दरपन समाचार